हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज जो हम आपके सामने टॉपिक लेके आए हैं वो टॉपिक एक बहुत बड़ा, अगर आप बोलें जो लोग हैं जिनको खाने के लिए काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है दो वक्त की रोटी के लिए, उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ी बात है। अगर मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलूँ ONORC, यानी one nation one ration card. आपने बहुत सुना होगा एक देश एक टैक्स, यानी हर चीज़ एक होनी चाहिए देश में। अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात चल रही है कि देश में जो सबके लिए सेम कानून होना चाहिए, तो ये एक उसी तर्ज पे बनाया गया है, one nation one ration card. देखिए, आप सभी को पता होगा ration card क्या होता है। अगर आप ration card से कुछ बेनिफिट नहीं भी ले पा रहे हैं, गेहूँ चावल जो सस्ती दरों पर मिलता है वो नहीं ले रहे हैं, फिर भी ration card क्या है, अगर मैं डोमेस्टिक गांव में जाऊं, इन सब चीज़ों में जाऊं, तो मैं देखूंगा ration card हमारा क्या एक पहचान का एक बहुत बड़ा जरिया होता है, जो हमें बताता है कि भाई इस घर में इतने लोग हैं और ये इस घर का सदस्य है। तो वो सब चीज़ें जो हैं ration card से लिंक होती हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए है जो दो वक्त की रोटी नहीं कमा पाते हैं या जिनकी आजीविका के साधन जो हैं कम हैं, उन सब लोगों के लिए क्या ये एक बहुत कारगर उपाय है, देश के द्वारा चलाई गई बहुत अच्छी योजना है। अब लेकिन उसमें क्या है, देखिए आप सबने देखा होगा आजकल बहुत वर्ड चला था मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी। पहले हम सब क्या है, कोई भी सिम यूज़ करते थे तो दूसरे में पोर्ट नहीं करा पाते थे। आजकल बड़ी आसानी से पोर्ट करा लेते हैं, कभी वोडाफोन, फिर कभी दूसरी जगह गए तो फिर वहाँ पे देखा कि एयरटेल का अच्छा चला तो एयरटेल ले लिया। तो ऐसे ही ration card portability है ये। तो उसमें क्या है, वन नेशन का अगर एक देश में हम हैं तो हमारे पास जो ration card है वो भी ऐसा होना चाहिए कि हम किसी भी स्टेट में हों, कहीं भी हों, हम अपना ration card दिखाएं और हमें राशन सस्ती दरों पर मिल जाए। ये वही कॉन्सेप्ट था। अभी जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है लेटेस्ट जुलाई सिक्स में, on July six the Supreme Court directed all states and union territories, सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को बोला गया है implement the one nation one ration card system, कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप one nation one ration card system को इम्प्लीमेंट कीजिए। और उसका जो टाइम लिमिट दिया है बाई जुलाई थर्टी फर्स्ट, यानी जुलाई थर्टी फर्स्ट तक, यानी ट्वेंटी फाइव डेज़ का आपको टाइम मिला है। उस टाइम पीरियड के अंदर आपको सभी राज्यों को इसको इम्प्लीमेंट करना है। देखिए, ये एक्चुअली सबसे बड़ी, आप अगर देखें कि जो कोविड के टाइम में दिक्कत हुई, उस दिक्कत को देखते हुए कि लोग इस स्टेट से उस स्टेट में माइग्रेंट होकर जा रहे हैं, फिर जो अपने राज्यों में वापस लौटे उनको ration card मिले, राशन मिले, कैसे मिले, इन सब चीज़ों को देखते हुए ये सब चीज़ें लाई गई थी। बट अब हम देखना चाहते हैं कि actually one nation one ration card actually ये कॉन्सेप्ट था क्या, कब आया और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स थे। देखिए, ONORC scheme is aimed at enabling migrant workers and their family members to buy subsidised ration from any fair price shop. देखिए, कहाँ पर भी उचित प्राइस की जो शॉप होती हैं, जो कंट्री में बहुत सारी हैं, anywhere in the country under the national food security act 2013। देखिए, जो राष्ट्र national food security act आया था 2013 में, उसके अंदर क्या है, लोगों को ये सब सुविधाएं दी गई थी कि भाई आप राशन की दुकान पे जाइए, फेयर प्राइस शॉप पे जाइए, जो उचित रेट की दुकान है वहाँ पे अपना चावल, गेहूँ और ये सब चीज़ें बहुत सस्ते रेट पे मिलता है, आप अपना ration card दिखाइए और वो सब आइटम ले लीजिए। अगर मैं इसका एक एग्जाम्पल लेके चाहूँ तो जो एग्जाम्पल है यहाँ पर वो है कि अगर एक आदमी किसी एक स्टेट का है, यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है बस्ती डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, और वो यहाँ से मुंबई चला जाता है, where he or she may have gone in search of work, क्योंकि हमें सबको पता है कि हम कहीं ना कहीं इस स्टेट से दूसरे स्टेट में काम के लिए सब जाते रहते हैं। While the person can buy food grains as per his or her entitlement under the national food security act at the place where he or she is based. अब देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट इसमें चीज़ क्या है कि भाई मैं यहाँ अभी यूपी में रह रहा हूँ, मैं यहाँ से मुंबई में काम करने गया। अब मैं क्या चाहता हूँ कि भाई मेरा ration card, जो मुझे राशन यहाँ मिल रहा था, अगर मुझे पाँच के जी यहाँ पे कुछ राशन मिल रहा था दस रुपये में, मान लिया मैंने एग्जाम्पल, तो मैं यहाँ जा रहा हूँ, मुझे ये ration card, क्योंकि ये ration card राशन तो मेरे को मिल रहा है, तो मुझे यहाँ भी ये फाइव के जी दस रुपये में मिल जाए। बट ऐसा होता नहीं है, उसका ration card केवल इसी कंडीशन में, इसी एरिया में, कुछ एक पार्टिकुलर एरिया होते हैं जो उनकी ज्यूरिडिक्शन होता है, तो उसी में मिलता है उसको। तो यहाँ पे उसको फिर वापस जाके वही बीस रुपये पर केजी यानी सौ रुपये खर्च करने पड़ेंगे, तो उसको ये सब समस्याएं हो रही थी। तो एक्चुअली इसमें क्या प्रावधान किया गया कि भाई आप पूरे देश में कहीं भी जाएं, आप वहाँ पे जाके अपने जो आपके नाम पे अगर दो केजी मिलता है तो आप अपना दो केजी राशन मुंबई में भी जाके ले सकते हैं। और अगर एक ration card में पांच आदमी हैं टोटल, एक ration card है आपका और उस पर पांच आदमी हैं, आपके चार लोग यहीं पे कहीं मूव नहीं किए, यहीं पे हैं, बट केवल ये एक मूव किया, तो ये अपना दो किलो राशन यहाँ से ले ले, बल्कि ये जो दो चार लोग हैं ये इनको आठ किलो अपना यहाँ मिल जाए। तो ये सुविधाएं देने के लिए ये जो स्कीम है लाई गई थी।
To promote this reform the PDS public distribution system, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, to the government has provided incentives to states. States को क्या है, कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, एक्स्ट्रा पैसा भी दिया गया है कि भाई आप इस चीज़ को लागू कीजिए। The centre had even set the implementation of ONORC as a pre condition for additional borrowing by state during the COVID nineteen pandemic last year. जो कोविड नाइन्टीन हुआ था उसमें क्या है, उनको बिना उसके भी एडिशनल बोरोइंग के लिए प्रावधान किया गया था। At least 17 states which implemented the ONORC reform were allowed to borrow an additional 37,600 crore rupees in 2020-21. देखिए उस टाइम पर जिन 17 स्टेट्स ने इसको लागू किया था उनको इतना पैसा एडिशनल में दिया भी गया था। How does O N O R C work? देखिए अब हमें सबको पता है कि राशन तो हमें मिल जाएगा, चलो मान लिया कि हम यूपी से मुंबई चले गए, हमें वहाँ पर मिल जाएगा, बट मिलेगा कैसे, क्या कंडीशन है कि भाई हम यहाँ से गए तो हमारे जो ration card में पाँचों के नाम यूपी में दर्ज हैं, वहाँ पे मैंने 10 किलो तो नहीं ले लिया, तो मुझे 2 किलो वहाँ कैसे मिले? तो उस प्रणाली के लिए क्या करना पड़ेगा, ये कैसे काम करता है। देखिए ONORC is based on technology that involves details of beneficiaries, ration card, Aadhaar number and electronic point of sale, POS machine आप सबने देखी होगी आजकल। तो आधार कार्ड के थ्रू आप जाइए, अपना आधार कार्ड दिखाइए। अब आधार कार्ड क्या है, आपका बायोमेट्रिक होता है, इसमें आपके थंब इंप्रेशंस होते हैं, आपकी आंख का रेटिना का भी जो है फोटो वगैरह सब कुछ क्लिक किया होता है। तो जैसे ही आप उसमें अपना आधार कार्ड लगाएंगे, अपना थंब इंप्रेशन लगाएंगे पीओएस मशीन पे, तो आपका दिखा देगा कि भाई आपने मुंबई में इस महीने का राशन ले लिया है, तो आपका राशन और कहीं पे नहीं लिया जा सकता। उस महीने में आप राशन आप वापस अगर चले भी गए यूपी में तो आप अपना राशन नहीं ले सकते, क्योंकि आपका थंब जो है ऑलरेडी लग चुका है। The system identifies a beneficiary through biometric authentication on POS devices at FPS, जो फेयर प्राइस शॉप्स हैं उन पर। The system runs with the support of two portals. देखिए इसके लिए टू पोर्टल्स बनाए गए हैं, जैसे IMPDS, integrated management of public distribution system, and Anna Vitaran, ये दो पोर्टल बनाए गए हैं which host all the relevant data. When a ration card holder goes to a fair price shop, he or she identifies himself, herself through biometric authentication. अपना वो थंब इंप्रेशन लगाएगा तो वहाँ पे वो रजिस्टर हो जाएगा कि भाई इसने यहाँ पे इस महीने का राशन ले लिया है। Which is matched real time with details on the Anna Vitaran portal. जैसे ही वो होगा तो अन्न वितरण पोर्टल पर वो जाके अपलोड हो जाएगा, तो पूरे देश में चल जाएगा पता कि भाई इस बंदे ने ले लिया है। अब जब मैं कहीं और जाके अगर लेना चाहूँ अपने थंब पे तो मुझे पूरे देश में कहीं नहीं मिलेगा। Once the ration card details are verified, the dealer hands out the beneficiary entitlements.
तो वो उस बंदे को उसका राशन दे देगा। While the Anna Vitaran portal maintains a record of intra state transactions. देखिए दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक तो इंट्रा स्टेट्स यानी यूपी और महाराष्ट्र मान लिया दो स्टेट, तो उनके लिए क्या है अन्न वितरण, और इंटर डिस्ट्रिक्ट और इंट्रा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। The I M P D S portal records inter state. अगर यूपी के ही अंदर आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं, भाई ज़रूरी थोड़ी है कि आप, आप ईस्ट यूपी से वेस्ट यूपी में भी जा सकते हैं, तो आपका स्टेट तो कॉमन है, तो ये क्या हो जाएगा आपका इंटर स्टेट। तो इंटर स्टेट के लिए क्या I am P D S. तो दो पोर्टल है, अन्न वितरण जो इंट्रा स्टेट्स और इंटर स्टेट्स के लिए आपका I M P D S. How many people will it benefit? अब देखिए कितने लोगों को इससे बेनिफिट होगा। तो under the N F S A national food security act 2013 about 81 crore people are entitled, यानी 81 करोड़ लोग एंटाइटल्ड हैं to buy subsidise food grains. तो सस्ता अनाज मिलता है वो कितने, 81 करोड़ लोग। Rice at 3 rupees per K G, wheat 2 rupees per K G and coarse grain at 1 rupees per K G from designated fair price shop. अब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, सबको पता है कि भाई हमें ये राशन इतने रेट पर मिल रहा है। As on 28 June 2021 there are about 5.46 lakh F P S, जो फेयर प्राइस शॉप्स हैं, जो उचित रेट की दुकान है पूरे देश में, 5,46,000 ऑलरेडी हैं and 23.63 crore ration card holders across. और राशन कार्ड होल्डर्स जो हैं वो 23.63 करोड़ हैं। Each N F S A ration card holder is assigned to a fair price shop near the place where his ration card is registered. देखिए अब ये वो बोल रहा है कि इसके अंदर क्या होता था कि भाई मैं इस डिस्ट्रिक्ट का या इस ब्लॉक का रहने वाला हूँ, तो मुझे बता दिया गया तुम्हारी ये दुकान है जो सरकारी गल्ले की दुकान है, ये दुकान है, तुम केवल इसी दुकान से ले सकते हो। ये प्रोविजन था आपका एन एफ एस ए में। बट अभी हम क्या कहना चाह रहे हैं कि भाई आप कहीं भी जाओ आपका सबका कॉमन हो जाए कि आप यहाँ लो या वहाँ लो, सब चीज़ें आपकी सेम हैं। What factors led to the launch of ONORC? तो earlier NFSA beneficiaries were not able to access their PDS benefits outside the jurisdiction of the specific fair price shop to which they have been assigned. देखिए इतना ही है कि आपको जहां बताया गया था आप केवल उसी दुकान से ले सकते थे, उससे ज़्यादा आप बाहर नहीं, आपकी एसेस, आपकी पहुंच नहीं थी। The government Envisioned the ONORC to give them access to benefits from any fair price shop. जो 5.46 लाख आपकी फेयर प्राइस शॉप बताई थी, उसमें आप कहीं भी जाके आप राशन अपना ले सकते हैं। Full coverage will be possible after, देखिए लेकिन ये सब हो कब पाएगा? जब आपका आधार आपके ration card से 100% लिंक हो जाएगा। अब हमने बताया 5.46 लाख हमारी फेयर प्राइस शॉप्स हैं। अब सबके पास अगर पीओएस मशीन नहीं होगी तो थंब कैसे लिए जाएंगे? तो अभी लगभग 4.74 लाख केवल ऐसे हैं जहां पर ये डिवाइस, जहां पर पीओएस मशीन पहुंच चुकी है। तो जो भी 75,000 के आसपास आपके बचे वहां पर अभी इनका पहुंचना बाकी है। उसके बाद ही आप कह सकते हैं कि पूरी तरह से ये हो पाएगा। अब ये जो हम ONORC की बात कर रहे हैं, एक्चुअली लॉन्च कब हुई थी? ONORC was launched in August 2019 as pilot project in 4 states, Telangana, Andhra Pradesh, Maharashtra and Gujarat by Ramvilas Paswan. तो जो रामविलास पासवान जी थे उन्होंने 1 अगस्त 2019 को ये प्रोजेक्ट, ये स्कीम लॉन्च की थी एज पायलट प्रोजेक्ट कि भाई इन 4 स्टेट में हम पहले इनको लागू करके देखते हैं। और उन्होंने बोला था कि भाई जून 2020 तक हम इसको पूरे देश में लागू कर देंगे। ये हालांकि अब तक भी लागू नहीं हो पाया है। Work on ration card portability however had begun in April 2018। देखिए I M P D S portal जो है अप्रैल 2018 में बन गया था, बट 1 अगस्त 2019 से आपकी ONORC लागू है। ONORC was initially launched as a inter state, यानी केवल डिस्ट्रिक्ट आपस में बात कर लीजिए कि आप यूपी के अंदर ही इस डिस्ट्रिक्ट से उस डिस्ट्रिक्ट में आप जा सकते हैं, तो इंटर स्टेट पायलट के रूप में की गई थी। However when the Covid pandemic forced thousands of migrant workers to return to their villages last year, a need was felt to expedite the rollout. लेकिन जब देखा कि भाई इतने लोग माइग्रेंट इधर से उधर मूव कर रहे हैं तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ी और उस पर बहुत ज़्यादा से तेज़ी से काम किया गया। As part of its Covid economic relief package, the government announced the national rollout of ONORC in all states and union territories by March 21. तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, भाई मार्च 2021 तक हम इसको सभी जगह लागू कर देंगे, बट अभी तक भी नहीं हो पाया है। यही सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आपके पास जुलाई तक का टाइम है, जल्दी से इसको कीजिए। What has been coverage so far, अब कहाँ कहाँ कितने स्टेट इसको लागू कर चुके हैं और कौन कौन बचे हैं। तो till date 32 states and union territories have joined the ONORC।
Covering about 69 crore beneficiaries. हमें जो बताया था स्टार्टिंग में कि 81 करोड़ बेनिफिशरीज हैं एनएफएसए के, तो उसके तहत अभी केवल 69 करोड़ लोग हुए हैं। 70 मान लो तो लगभग 10-11 करोड़ के आसपास लोग अभी भी बचे हुए हैं। तो four states are yet to join the scheme. चार स्टेट्स अभी भी ऐसे हैं जो इस स्कीम को अभी तक लागू नहीं किए हैं, जैसे आसाम, छत्तीसगढ़, दिल्ली एंड वेस्ट बंगाल। देखिए इन सब की अपनी अपनी पॉइंट्स हैं कि भाई इन्होंने क्यों नहीं लागू किया है। तो there are various reasons. For instance, Delhi is yet to start the use of E P O S in fair price shop, which is a prerequisite for the implementation of O N O R C. अब देखिए दिल्ली में जो उनकी आपकी हम घर घर दे के राशन पहुंचा रहे हैं, तो उन सब के पास जब तक क्लियर नहीं होगा कि भाई बंदा हमारा कहाँ पे है, किसको राशन दे के आए, जो उनका लोकल है वहाँ का वो तो उनको पता है कि भाई उसका ये घर है, उसको राशन दे के आ गया। बट आज दिल्ली में ये दिल्ली है, ये यूपी, ये कोई और स्टेट, तो यहाँ से क्या किया, दो लोग यहाँ से आके यहाँ आ गए, दो लोग, तीन लोग यहाँ से आ गए। अब इनको कैसे पता चलेगा कि भैया ये पांच लोग नए आए तो उनके यहाँ राशन कैसे पहुँचाया जाए। तो वहाँ पे एक तो ये है क्योंकि जो उनकी पहले से स्कीम चली जा रही है उसमें दिक्कत हो रही है। दूसरा West Bengal, in the case of West Bengal the state government has demanded that non N F S C ration card, यानी जिसके पास ऐसा ration card है जो एन एफ एस ए के अंतर्गत नहीं आता है, ration cards issued by the state government ने ration card दे रखा है, should also be covered under the O N O R C. उन सब लोगों को भी one nation one ration card scheme में शामिल किया जाना चाहिए। तो देखिए सबकी अपनी अपनी प्लस माइनस हैं, सबकी अपनी अपनी डिमांड्स हैं। तो ये चार स्टेट्स अभी ऐसे हैं जो बचे हैं, बट इसका बेनिफिट जितना ज़्यादा लोगों को मिल सकेगा, बहुत अच्छी स्कीम है। लेकिन इसकी थोड़ी सी समस्या है, जैसे, जैसे मैं हमने अभी लास्ट में डिस्कस किया कि कहाँ से अगर ये आपकी एक दो तीन चार, ये मान लीजिए ये शॉप्स हैं और एक शॉप ये है। अब यहाँ इस महीने आए दस, यहाँ बीस, लेकिन नेक्स्ट मंथ पता चला यहाँ सौ आ गए, यहाँ ज़ीरो। तो एक्चुअली वो अपना कोटा किस हिसाब से डिसाइड करेंगे, क्योंकि उनको तो पहले से मंगा के रखना पड़ेगा। तो ये थोड़ी सी समस्याएं हैं, बाकी स्कीम बहुत अच्छी है। मैंने कोशिश की कि आपको इसको बहुत आसान शब्दों में समझा सकूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।